हिंदु धरमे केवल पूजा पाठ ही नहीं बलकि कई चीजों के लिए नियम निरधारित किये गए हैं। सनातन हिंदु धरमे कई परपड़ाएं और नियम सदियों से चले आ रही हैं। और आज भी लोग इसका निरवहन करते हैं। हिंदु धर में पूजा पाठ करने से लेकर सोने, उठने, बैटने, भूजन और स्नान करने से लेकर कई नियमों के बारे में बताया गया है। इनी में से एक नियम है रात्री या सूर्यस्त के बाद पेड़ पौधों को भूल कर भी नहीं छेडने का। आज भी घर के बड़े बुजूर्ग रात्री में पेड़ पौधों को चूने या उनकी फूल पत्तियां तोडने से मना करते हैं। इसके पीछे ना केवल धार्मिक मानिता है बलकि इसके पीछे का वैज्ञानिक कारण भी बताया जाता है। चलिए जानते हैं कि क्यों नहीं तोड़े जाते रात को पेड़ पौधे और फूलों की पत्तियां। सनातन धर्म के अनुसार पेड़ पौधों को जीवित माना गया है जो की अन्यजीव जन्दों की तरह सूर्यास्त के बाद विश्राम करते हैं। इसलिए सोते हुए को नीद से जगाना अनुचित नहीं माना गया। इसलिए बड़े बुजूर्ग रातरी में पेड़ पौधों की फूल पत्तियां तोड़ने से या उसे चूने से मना करते हैं। दूसरा कारण ये है कि सूर्यास्त के बाद परिन्दे पेड़ों को ही अपना पसीरा बनाते हैं और यहां विश्राम करते हैं। वहीं पोधों में छोटे-छोटे कीडे पतंगों का पसीरा होता है। पेड़ पोधों की पत्तियां रात्री में तोड़ने से इन पक्षियों और कीट पतंगों को भी समस्या होती हैं। और शाम तक मुर्जाने लगते हैं। दिन भर खिले रहने के बाद फूलों का सुगंद और सौंदर दोनों सुर्यास्त के बाद समाप्त हो जाता है। ऐसे फूलों को तोड़ कर यदि आप देवताओं को अपवित्र करते हैं, तो इसे पूजा का फलाप को प्राप्त नहीं होता। अब हम चौन लेते हैं कि इसके पीछे का वैज्ञानिक कारण क्या है। और रात को पेड़ के फूल पत्ते आधी भी नहीं तोड़ना चाहिए। इसलिए आप हमेशा ध्यान रखें कि भूल कर भी रात को फूल पेड़ पत्ती नहीं तोड़ें। क्योंकि इसका धार्मे के साथ-साथ वैज्ञानिक भी महत्वबत आया गया है। वीडियोटेक्स जीवांजली.com